चलिए eleventh of August 2021 current affairs की कॉपी निकाल लीजिएगा और शुरुआत करेंगे हम लोग लिगियो नोरोन्हा से। एग्जैक्टली ये नाम किसका है? तो भारत की प्रमुख अर्थशास्त्री हैं ये और इन्हें मार्च 2021 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम मतलब यूएनईपी के न्यूयॉर्क कार्यालय में सहायक महासचिव के पद पर नियुक्त किया गया है। लिखिएगा, भारत की प्रमुख अर्थशास्त्री, भारत की प्रमुख अर्थशास्त्री लिगियो, लीगिया, सॉरी, लीगिया, लीगिया नोरोना, नोरो आधा ना लिखिएगा और हा लिखिएगा, नोरोना को, को मार्च 2021 में, को मार्च 2021 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम मतलब यूएनईपी के, यूएनईपी के न्यूयॉर्क कार्यालय में, न्यूयॉर्क कार्यालय में सहायक महासचिव के पद पर नियुक्त किया गया, सहायक महासचिव के पद पर नियुक्त किया गया, नियुक्त किया गया। नेक्स्ट है, संसद टीवी के बारे में बात करें तो हाल ही में लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय कर दिया गया और नया नाम जो है वो संसद टीवी कर दिया गया। लिखिएगा, हाल ही में लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय कर दिया गया, लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय कर दिया गया और इसका नाम संसद टीवी कर दिया गया, और इसका नाम संसद टीवी कर दिया गया। नेक्स्ट है, भीमबेटका मध्य प्रदेश अभी चर्चा में आया था, तो हाल ही में दुनिया के सबसे पुराने जानवर डिरकी सोनिया के जीवाश्म ऑडिटोरियम गुफा में पाए गए और यह गुफा जो है भीमबेटका मध्य प्रदेश में स्थित है। देखिएगा, हाल ही में दुनिया के सबसे पुराने जानवर, हाल ही में दुनिया के सबसे पुराने जानवर डिरकी सोनिया के, डिरकी सोनिया के जीवाश्म, डिरकी सोनिया के जीवाश्म ऑडिटोरियम गुफा में पाए गए, ऑडिटोरियम गुफा में पाए गए, ऑडिटोरियम गुफा में पाए गए। यह गुफा, यह गुफा भीमबेटका मध्य प्रदेश में स्थित है, भीमबेटका मध्य प्रदेश में स्थित है, मध्य प्रदेश में स्थित है। अटल पर्यावरण भवन के बारे में बात करें तो अटल पर्यावरण भवन एग्जैक्टली है कहाँ? लक्षद्वीप में है ये। तो केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन के द्वारा, कार्यालय द्वारा 19 फरवरी 2021 को लक्षद्वीप में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया गया। जो आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा वो सिर्फ इतना कि अटल पर्यावरण भवन का हाल ही में उद्घाटन कहाँ किया गया, या फिर हाल ही में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया। लिखिएगा, हाल ही में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन, हाल ही में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन लक्षद्वीप में किया गया, लक्षद्वीप में किया गया, लक्षद्वीप में किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है, फरवरी 2021 में, फरवरी 2021 में कागज रहित पूर्णतः डिजिटल, कागज रहित पूर्णतः डिजिटल बजट पेश करने वाला, बजट पेश करने वाला भारत का पहला राज्य, बजट पेश करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तर प्रदेश बना है, उत्तर प्रदेश बना है। नेक्स्ट है, हर्बल सड़क अभी चर्चा में आई थी, एग्जैक्टली कौन से राज्य से रिलेटेड है ये, तो उत्तर प्रदेश राज्य है जिसने हाल ही में राज्य की करीब 800 किलोमीटर सड़कों को हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने की योजना की घोषणा की है। लिखिएगा, हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने, हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने 800 किलोमीटर सड़कों को, 800 किलोमीटर सड़कों को हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने की योजना, हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने की योजना की घोषणा की है। नेक्स्ट है, संदेश के बारे में बात करें तो फरवरी 2021 की बात है, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा संदेश नाम से मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया था। लिखेगा, फरवरी 2021 में, फरवरी 2021 में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा संदेश नाम से, संदेश नाम से मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया, मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया, मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, ह्यूमन मिल्क बैंक के बारे में बात करें तो केरला में खोला गया है ये फरवरी 2021 में। लिखेगा, हाल ही में केरला ने, हाल ही में केरला ने अपना पहला, अपना पहला ह्यूमन मिल्क बैंक खोला है, ह्यूमन मिल्क बैंक खोला है। नेक्स्ट है, वैश्विक लोकतंत्र 2020, वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020, वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020 भारत की रैंक जो है वो फिफ्टी थर्ड है, 53, तिरपनवीं है भारत। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, बाला साहब ठाकरे चिड़ियाघर, ये नाम जो है वो अभी एक हाल ही में एक चिड़ियाघर का नाम चेंज हुआ है महाराष्ट्र में, तो उनका नाम बाला साहब ठाकरे चिड़ियाघर कर दिया गया है। लिखिएगा, महाराष्ट्र सरकार ने, महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर स्थित, नागपुर स्थित गोरेवाड़ा, गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम, अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम परिवर्तित कर, परिवर्तित कर बाला साहब ठाकरे चिड़ियाघर कर दिया, बाला साहब ठाकरे चिड़ियाघर कर दिया, बाला साहब ठाकरे चिड़ियाघर कर दिया। नेक्स्ट है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के बारे में बात करें तो हाल ही में चर्चा में रहा था और होपफुली आपके एग्जामिनेशन में भी पूछ लिया जाएगा इन्वायरमेंट के सेक्शन में, या फिर आपका इस तरह से पूछा जा सकता है कि जो मिलान करने वाले क्वेश्चन आते हैं उसमें पूछ लिया जा सकता है। चार आपका और दे देंगे क्योंकि टाइगर रिजर्व तो अभी आपको पता ही है, रिसेंट टाइम में कई बार आपको क्लास में पढ़ाया गया है कि कुछ राजस्थान के हैं जो चर्चा में आए हैं, और ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है इस वर्ष कम से कम दस ऐसे तो होंगे ही जो निचोड़ के अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट दस के आसपास ऐसे होंगे जिनसे टाइगर रिजर्व से क्वेश्चन बनने की संभावना भी बन सकती है। लगातार चर्चा में भी रहे हैं और कुछ ना कुछ नई चीज़ें वहाँ पे हुई भी हैं, तो होपफुली इस टॉपिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और मुझे लगता है कि सभी लोग उसमें से कर भी लेंगे, कोई ऐसा इशू है नहीं, क्योंकि इतनी बार आपको पढ़ाया गया है करंट अफेयर्स की क्लास में भी, NEXUS GS special वाली क्लास में भी, और इन्वायरमेंट वगैरह में तो लगातार बताया ही जाता है। लिखिएगा, हाल ही में मध्य प्रदेश में स्थित, हाल ही में मध्य प्रदेश में स्थित Bandhavgarh tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve में भारत की पहली, में भारत की पहली, भारत की पहली hot air balloon, hot air balloon wild life safari launch की गई, वाइल्ड लाइफ सफारी लॉन्च की गई। नेक्स्ट है, खोनोमा गांव के बारे में बात करें तो भारतीय राज्य नागालैंड में भारत म्यांमार सीमा पर स्थित है यह गांव, जिसे देश का पहला हरित गांव मतलब ग्रीन विलेज घोषित किया गया है। लिखिएगा, भारतीय राज्य नागालैंड में, भारतीय राज्य नागालैंड में, नागालैंड में भारत म्यांमार सीमा पर स्थित, भारत म्यांमार सीमा पर स्थित खोनोमा गांव, खोनोमा गांव, खोनोमा गांव देश का पहला हरित गांव, देश का पहला हरित गांव मतलब ग्रीन विलेज घोषित किया गया है। देश का पहला हरित गांव मतलब ग्रीन विलेज घोषित किया गया है, ग्रीन विलेज घोषित किया गया है।
नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट भी लिखिएगा, पहली बार जल पक्षियों की जनगणना के बारे में बात करें तो 2021 में पहली बार जल पक्षियों की जनगणना हुई और ये हुई है आपका पश्चिम बंगाल में, लिखने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज द्वारा, ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज द्वारा आत्मनिर्भरता को, ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज द्वारा आत्मनिर्भरता शब्द को वर्ष 2020 के लिए, वर्ष 2020 के लिए हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया गया। हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया गया। हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया गया। तो ये रही आपकी 11th ऑफ अगस्त 2021 की क्लास। और NEXUS GS से लगातार जुड़े रहने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का जो लिंक होगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और हमारा जो नया बैच है वो नाइन्थ ऑफ अगस्त 2021 से स्टार्ट है, रनिंग है। आप उस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपको UPPCS prelims की परीक्षा को या फिर बोल सकते हैं UPPCS prelims की जो बाधा है उसको अगर पार करना है अगले तीन महीने के अंदर, तो आप हमारे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। 2015 से NEXUS GS जो है लगातार रनिंग है और लगभग से हर एक एग्जामिनेशन में आयोग की तरफ से जो भी पेपर कराए जाते हैं उसमें से हमारे यहाँ से रिज़ल्ट ज़रूर रहा है। और अभी रिसेंट में 2020 पीसीएस का रिज़ल्ट आया है, फाइनल का रिज़ल्ट आया है, जिसमें से क्लास के सचिन यादव जी ने रैंक 14 के साथ डिप्टी कलेक्टर के पद पर चयनित हुए हैं। बहुत जल्द उनका आईएएस का इंटरव्यू भी आप लोगों के सामने दिखाया जाएगा, सुनाया जाएगा। और उनके जो प्रीवियस बोल सकते हैं इंटरव्यू हैं वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपलोडेड हैं पहले से ही। इस टेलीग्राम चैनल को जब आप ज्वाइन करेंगे तो पिन कमेंट में आप देखेंगे तो सचिन जी के इंटरव्यूज़ पड़े हुए हैं, वो डिप्टी डिप्टी कलेक्टर बनने के पूर्व के हैं। तो आप ये समझ सकते हैं जब एक स्टूडेंट लाइफ में कोई पर्सन होता है तो उसकी मनोस्थिति क्या होती है, किस तरह की बातें वो सोचता है। जैसे आज की आपकी स्थिति है, यार प्रीलिम्स ही क्लियर हो जाए बहुत बड़ी बात है, पीसीएस तो बहुत बड़ा एग्जामिनेशन है, कोई भी बड़ा एग्जामिनेशन नहीं होता है। अगर आपके अंदर मनोबल है तो इस परीक्षा को क्या आप कोई भी परीक्षा क्वालिफाई कर सकते हैं। और मनोबल अगर डाउन है तो स्थिति ये हो जाती है कि लोग एक छोटी सी दीवार तक नहीं फांद पाते हैं। और अगर आपका पॉजिटिव एनर्जी है और आपको लगता है कि नहीं हम ये चीज़ कर सकते हैं, तो लोग माउंट एवरेस्ट पर भी चढ़ रहे हैं। तो बस ये स्थिति है कि आप, आपको ये डिसाइड करना है कि हाँ मुझे ये काम करना है। और जिस दिन आपको ये लगे ना कि हाँ मुझे पीसीएस की तैयारी कर रहा था लेकिन अब नहीं कर पाऊँगा और तैयारी अब नहीं हो पा रही है, तो उस दिन ये ज़रूर सोचिएगा कि मैंने तैयारी ये शुरू क्यों की है। अगर आज कोई क्वालिफाई कर रहा है, अगर आज कोई पास हो रहा है इस परीक्षा में, तो आप क्यों नहीं।
आप क्यों नहीं पास हो रहे हैं? आपके अगर आसपास के लोग इस परीक्षा को क्वालिफाई करके आज अधिकारी के पद पर चयनित हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं? अगर अपने आप में आपने ये जान लिया कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मुझे करना है और मैं करूँगा, तब आप कर सकते हैं। और इस एग्जामिनेशन को क्लियर करने का सिंपल सा फंडा है, स्ट्रैटेजी आपकी क्लियर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पुराने ढर्रे पे काम करते जा रहे हैं और आप सोचें हाँ हमारा हो जाएगा। एक ही सब्जेक्ट के अगर आप पीछे लग गए कि हाँ हमने इतिहास पे ज्ञाता हो गए, इतिहास में हमने पीएचडी कर डाली, इतिहास हमारी पकड़ में है तो हमारा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब इस परीक्षा की जो डिमांड है वो आपका हर एक सब्जेक्ट से आपकी डिमांड है, चाहे वो इन्वायरमेंट हो, चाहे वो करंट हो, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, चाहे वो पॉपुलेशन हो, चाहे वो यूपी स्पेशल हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, साइंस हो, इकोनॉमी हो, हर एक चीज़। और हर एक चीज़ में इस एग्जामिनर आपसे इतना चाहता है कि आपको कम से कम उतनी चीज़ें पता होनी चाहिए, जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए और उनसे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसा नहीं कि आपसे उटपटांग कुछ भी पूछ लिया जाए। ये UPPCS का पेपर होता है। मैं सिर्फ यूपी कमीशन की बात कर रहा हूँ, आयोग के द्वारा जो परीक्षा ली जाती है मैं उनके द्वारा उनके बारे में बात कर रहा हूँ, चाहे वो आपका समीक्षा अधिकारी हो, चाहे वो UPPCS हो। ऑलमोस्ट आपका 90% चांसेस रहते हैं कि यूपीएससी को फॉलो अप करते हैं हर एक जगह पे, प्रीलिम्स में भी, मेंस में भी। और कोई भी जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसके पीछे एक स्ट्रैटेजी होती है। जब आप क्लास ज्वाइन कर लेंगे तो आपको हर एक चीज़ बताई जाएगी डिटेल में और बहुत ज़्यादा आपको नहीं पढ़ाया जाता। ऑलमोस्ट आपका सत्तर मिनट के आसपास क्लासेस होती हैं डेली, आपका एक तीन क्लासेस होती हैं सत्तर मिनट की, मतलब टोटल सत्तर मिनट की होती है। पहली थर्टी मिनट की, दूसरी ट्वेंटी मिनट की और तीसरी आपकी ट्वेंटी मिनट की, ठीक है। तीन क्लासेस होती हैं, एक करंट अफेयर्स का पेज आपको दिया जाता है, वीक टेस्ट होता है, Monthly आपका करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड किया जाता है और जब एग्जामिनेशन आने वाला होता है तो एक साल का करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया जाता है। और वो एक साल का करंट अफेयर्स ऐसा नहीं कि आपको चालीस घंटे का दे दिया गया, सिर्फ और सिर्फ साठ से सत्तर मिनट का, जो बहुत आसानी से कोई भी तैयार कर सकता है, ठीक है। तो तांडव सीरीज़ का नाम सभी लोग सुने हैं, पिछले पाँच सालों से लगातार रनिंग है, तो बहुत आसानी से आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ़ीस भी बहुत बहुत नॉर्मल होती है हमारी और Monthly फ़ीस हम लोग पे पेमेंट लेते हैं। बारह सौ रुपये महीने की फ़ीस है। अगर आप वन टाइम पेमेंट करते हैं पीसीएस प्रीलिम्स के लिए, चौबीस अक्टूबर की वैलिडिटी दी जा रही है और थ्री थाउजेंड आपको सिर्फ पे करना होता है। तो और अब चाहे तो आप Monthly पे पेमेंट कर सकते हैं। देखिए Monthly का इसलिए सीन होता है कि कभी भी आपको ये ना लगे अरे यार हम इतनी फ़ीस देने के बाद फंस गए, तो फंसने का यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं है। आपको सही लगता है तो आप पढ़िए, नहीं सही लगता है तो मत पढ़िए। ये जितने लोगों का सिलेक्शन अभी आपको प्रीवियस में दिखाया गया है, जो स्क्रॉल कर रहे थे, चीज़ें जो चलती रहती हैं, ये 2016 से लगातार पढ़ रहे हैं बच्चे।
और लगातार सिलेक्शन पे सिलेक्शन हुए चले जा रहे हैं इनके, ठीक है। अगर आप घर बनाते हैं तो समय लगता नहीं है, ठीक है, सामान्य समय लगता है, चार दस महीने में आपका बन जाएगा। लेकिन अगर आप महल बनाते हैं तो समय लगता है। बड़ी चीज़ अगर आपको पाना है तो समय लगता है, पेशेंस आपको देखने पड़ते हैं। अगर हम लोग स्पेशली सचिन जी के बारे में ही बात करें जो आज डिप्टी कलेक्टर के पद पर चयनित हैं, तो आपने इनकी स्टोरी सुनी होगी। 2017 में इन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था UPPCS का और इंटरव्यू सब इंटरव्यू से बाहर हो गए। 18 में फिर से इन्होंने दिया इंटरव्यू और फिर से बाहर हो गया। दो साल अगर कोई फेल हो जाता है तो उसकी मनोदशा क्या होती है आप समझ सकते हैं। आप अपने आप को कंपेयर करके देखिए और आपको सिर्फ एक एनर्जी थॉट मिलेगा कि 2019 में इन्होंने नायब तहसीलदार के पद पर चयनित हुए और 2020 में फाइनली डिप्टी कलेक्टर के पद पर चयनित हो गए। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि अगर आप मेहनत करते हैं, लगातार कोशिश करते हैं, तो कोई भी लक्ष्य आपसे दूर नहीं रह सकता है। चलिए, बातें बहुत सारी हो गई और 11th of August 2021 क्लास के लिए इतना ही। Thank you so much.